अठारहवीं Lok Sabha का कार्यकाल इस बार बेहद खास होने जा रहा है, क्योंकि कांग्रेस की राजनीतिक वापसी के नायक के रूप में उभरे पार्टी के वरिष्ठ नेता राहुल गांधी अठारहवीं Lok Sabha में विपक्ष के नेता होंगे और सीधे प्रधानमंत्री मोदी को चुनौती देंगे। कांग्रेस संसदीय दल के अध्यक्ष सोनिया गांधी ने नई Lok Sabha में राहुल गांधी को पार्टी संसदीय दल का नेता नामित करते हुए प्रोटेम स्पीकर भर्तृहरि महताब को इसका पत्र भेज दिया है। इस निर्णय के जरिए कांग्रेस ने एक साथ कई संदेश दे दिए हैं। कांग्रेस ने सत्ता सियासत में अपने नेतृत्व के चेहरे को लेकर लंबे समय से उठ रहे तमाम सवालों और दुविधाओं को भी जवाब दे दिया है। Lok Sabha में नेता विपक्ष की संवैधानिक पद के रूप में नए कद के बाद विपक्षी गठबंधन इंडिया के दलों के लिए भी अब कांग्रेस ने राहुल गांधी के नेतृत्व को लेकर किसी तरह की किंतु परंतु गुंजाइश की संभावना से साफ इनकार कर दिया है और स्पष्ट संदेश भी दे दिया है। कांग्रेस के संगठन महामंत्री केसी वेणुगोपाल ने देर रात राहुल गांधी को नेता विपक्ष बनाए जाने के लिए सोनिया गांधी की ओर से पत्र भेजे जाने की पुष्टि कर दी है। राहुल गांधी पर नेता विपक्ष की जिम्मेदारी स्वीकार करने का कांग्रेस नेतृत्व का दबाव इसलिए भी था क्योंकि अब भाजपा और PM Modi के राजनीतिक मुकाबला करने के लिए उन्हें सबसे मजबूत वैकल्पिक चेहरा के रूप में उभारने की भी एक बड़ी जिम्मेदारी थी। आपको बता दें, Lok Sabha चुनाव के प्रचार के दौरान राहुल गांधी अग्निवीर, जातीय जनगणना, रोजगार, महंगाई, राष्ट्रीय सौहार्द के लिए बीजेपी और संघ के संविधान बदलने के इरादे के खिलाफ लड़ाई जैसे तमाम मुद्दों को राहुल गांधी ने पुरजोर तरीके से उठाया, प्रभावकारी मुद्दों के रूप में उन्हें तब्दील किया। इसीलिए कांग्रेस अब निन्यानवे सीटों पर पहुंच चुकी है और मुख्य विपक्ष के तौर पर सबसे बड़ी पार्टी बनी है। कांग्रेस का भी मानना है कि चुनाव नतीजे आने के बाद इन सवालों की प्रासंगिकता खत्म नहीं हुई है और Lok Sabha में राहुल इन सवालों को विपक्ष की सबसे मजबूत आवाज बनकर उठाते रहेंगे। Lok Sabha में सांसद के रूप में जिस तरह से एक हाथ में संविधान की प्रति लेकर के राहुल गांधी ने शपथ ली और बीजेपी की वैचारिक धारा की सियासत को पूरी शिद्दत से मुकाबला करने की अपनी प्रतिबद्धता जिस तरह से जाहिर की है, उससे ये स्पष्ट है कि राहुल अब और आक्रामक होकर इस पद को आगे ले जाएंगे। विपक्ष का नेता बनने का प्रस्ताव स्वीकार करके राहुल गांधी ने अपने उन तमाम आलोचकों का भी मुंह बंद कर दिया है जो ये कहते थे कि एक अनिच्छा भरा राजनेता अपने आप को आगे बढ़ा रहा है और उसके लिए पूरी पार्टी प्रचार अभियान चलाती है। Loksabha में नेता विपक्ष बनने के साथ ही राहुल गांधी के इस फैसले से ये भी स्पष्ट हो गया है कि कांग्रेस का भविष्य अब वो ही हैं, अब वो ही कांग्रेस हैं, बल्कि विपक्षी गठबंधन के सबसे बड़े कद के नेता बनकर के भी वो सामने आए हैं। लोकसभा चुनाव के नतीजों के बाद 8 जून को हुई कांग्रेस कार्य समिति की बैठक में एक सुर से राहुल गांधी को नेता विपक्ष बनाए जाने की मांग की गई थी, प्रस्ताव पारित कर दिया गया था। कार्य समिति ने भी विपरीत हालातों में कांग्रेस को लोकसभा की निन्यानवे सीटें दिलाने के लिए पीएम नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में बीजेपी को लगातार तीसरी बार अकेले बहुमत हासिल करने से रोकने का पूरा श्रेय राहुल गांधी को दिया था। पार्टी की इस कामयाबी के साथ ही विपक्षी गठबंधन के मजबूत चुनावी प्रदर्शन में राहुल गांधी ने दो यात्राएं की थीं, एक भारत जोड़ो और न्याय यात्रा। इन दोनों का परिणाम ये हुआ कि कांग्रेस बड़ी पार्टी बनकर के उभरी और अच्छा खासा वोट बैंक भी बटोरा। आपको बता दें, नेता विपक्ष बनने के बाद राहुल को अब कैबिनेट मंत्री के बराबर का दर्जा और सुविधाएं मिलेंगी। यही नहीं, वो सीबीआई चीफ, सीवीसी, सूचना आयुक्त जैसे संवैधानिक पदों की नियुक्ति करने वाले पैनल में PM Modi के बराबर बैठेंगे और उस कमेटी के मेंबर के तौर पर मजबूत रहेंगे। 2004 में अमेठी से लोकसभा चुनाव जीतकर राहुल दो दशक के सफर में नेता विपक्ष जैसे पद तक पहुंच चुके हैं। Bureau report, Kalkhand.